प्रदानन्दां पोधि स्मितरुचिर पुर्णें दुवादना प्रफूलां भोजनमा अच्छदसद्रश सोभाक्षि युगला क्रीपापारावार स्रीत सकल जीवाति सुखदो महास्रेयो मुर्ति जयति सहिनारायन मुनि वर्निवेशरमनियाधर्शनम् मंदहासरुचिराद्ननाम् भुझम् तम् सुर्णरो तमेरमुदा धर्मनंदनमहं विचिंते ओम यावतारिने स्री स्वामिनारायनायनमो नम ओम स्री हरिक्रिष्नायनमो नम ओम स्री पुर्ण पुरुषोतमायनमो नम बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरिक्रुष्ना महराजनी स्री गणश्या महराजनी बदाई पक्तोने थिजय स्वामिनारायन श्रद्गुरु आधारनन स्वामि स्री हरी चरित्रम सागर ग्रंथनी अंदर पूरु चोथू अने तरंगाट येमा छिल्ले येम कथा लखेशेन मुक्तानन स्वामि उत्तम राजाने कथा संबड़ावेशे के भगवान स्री हरी है पूताना संतोने ऊबदेश आपयोछे के हे संतो तम्हे हम्मेसने माटे सहन कर जो हे सनतो तम्हे क्यारेई पन कोईने दूख थायम पुरत्ता नी औंस ने संतोने झेवटे आश्रेई मार्ग अने ग्ण्यान बदे बहेंए वात समस्यावी अने एक ज्ञान मार्ग छे एने गौन राखीने पन आसराई मार्ग द्वारा अनेक जिवना कल्लियन थाई छे अविवात भगवान स्रीयरी के छे आगर आधारन स्वमी लखे छे मुक्तान स्वमी उत्तम राजाने कथा समड़ावे छे पूर चोथू तरंग नौ स्रीहरिबात ही कर रहे संजा हो नहीं आई बाजिंत्र लई संत ही गोरी राग बोलाई पीछे आरति किन सब मसाल आई प्रगटाई जरीमई बसन पेरे हरी सोबार ही महाचाई श्रीहरी उपर मुझबनी बातो करता हता अने संध्या समय थवावे एटले संतो ये वाजिंत्र लईने गोडी राग ना किर्तन गाया आपड़े कही है चेन गोडी बोलो संत समागम कीजे एग गोडी एटले सु गोडी राग चे गोडी राग नी अंदर लखायला पदोने गावा येन गोडी गाई केवाई आपड़े रोज आरती पेला के ये गोडी इगाव पन गोडी एटले सु आउ तो आपड़े घणू बुदु करता हो इसु के जनो प्रश्ना आपड़े क्यारे थ्योद नथी के गोडी एटले सु सा माटे ने गोडी इज की दी नथी कबर राग छे राग नू नाम छे संध्या समय गावा नू राग छे संतोय वाजिंत्र लेन गोडी राग ना किरतन गाया पच्छी सववे मडी ने आर्ती करी मसालो प्रक्टावी स्रीहरी एजरियानी वस्त्रपे रहा तेनी महान सोबा चारे बाजु छवाई गई ते समय श्रीहरी एप्रथम बोली ने नारायन धुन करावी बधा संतो ते धुन ने पची थी बोलता रहा तेना थी बद्धो आकास गाजी रहोतो भगवान स्रीहरी स्वयम भगवान नी धोन बोला हुता महाराद लोयाना वचनावृत्मा के छे के हाथना अंगडा फाटी जाए यही जोर जोर्थी ताड़ी पाड़ीने भगवान नी धोन करिये छी जो नारायन सरखा थाई जवात ओध कोई पन साधन करिया वीना तो सा माटे तालिव गाड़ीना वी धोन करता भगवान स्वयम धोन करता अने धोन करा हुता महाराज बोले अने संतो पाछड जिलता तैहीं लख्यू के आकास आखू गाजी इरियो एटली वात नकी के आकास ने गजावा माटे पाछा भग तो एवा जोये आपड़े तो जो जिल्वा वाड़ो बंधी गयो है ने तो ख खबरतना पड़े काई एकड़ पचास के सो मानसो बैठेला चे दुनमाग नथी बैठा बहुच काचू अमेरिका मां ताड़ी पाड़वानू काम अने जिल्वानू काम एटलू बुदू काचू छे यमां बद्धानो समा विशावी जाईचे मोट्टे भागे काचू छे आपड़ा लोया धाम परिवार मा साराम सारी ना बेष्ट मा बेष्ट धुन करता हो इना यह वडोद्रानारी बक्तो से वडोद्रानारी बक्तो बेष्ट मा बेष्ट साराम सारी पच्छी म्यकन मुंड़ अना आपड़ो नंबर तोजुमर वेचव पड़शे पूच्वान इमना आवतता हि धून थाती हुए उगनिवद नजर करूए तनल ​​ इıt मारा दर्षान इंप प्रहुत3 दून थाती हुए तो ताड़ी पादवा वड़ dogs जो जिलवा वड़ह गणा हो दॉचा हुए इत ताली पाड़ी या निल्डear विन नु पोलीौन रहे ऐरा उच्छ स्वरे करिन ध्धुन बोल वी जुए जोर्थी ताडि वगाडीन धुन बोल वी जुए अतो उला धुन गावड़ान पोरो-चडढवपटे बोलो ताडि पाडो तय रहे मांण मांण पसरे पागवाना मसद बनिन वघवान नी धोन कर वी जोई ए उच्चा स्वरे करिन भोलु जोई ये माइक शिस्टम न ओै तो है भगवानने नाचवानी इच्छा थावी जोई बगवान पोते दोन कर आउता अने संतों धोन करता तेरे आकास आखो गाजिर हो दर्बार एभ अथक माने, जहरे आपड़े भगवान नाम मंत्र नी धोन बहु जोर थी ने, सरस्रीत आकास गाजयम करता हूँ यह ताड़ी पाड़ी ने, त्यारे कोई व्यक्ति अजान्य व्यक्ति आवे ने तो यहने दर्शन करीने हेत थी जाए, यहने दर्शन करीने पोताना धन्य पन यह एरपोट उपर खबर शेक दसज मीट करवानी से अन्य खासमना गुरुजी आवे शेटले लागु जुएक भगवान भग्तो भजन करे से अन्य पाड़ी ने पाड़ी ने जीवनो धाड़ो जेवोचे दिलु थवानु आने जनमो जनमनु चे टाइट करवा तो अक आथा हूं करया करे चावी भरया करे ओटोमेटिक रमकडु मोक्समार्गनु चेद नहीं अन्य ओटोमेटिक जेदी एकच चावी चालवा माड़ियो तेदी पूरु थेगियो आतो रोज चावी देवी पड़े यादरे आवे जेटला एक थामड़ी हसे ने आवे दुन था यादरे से यह पांचो वठवडई उदुर्यू फरी पांचो बासपि भौन कानके त्रन ताप आधि व्यादिन उपादी पास पी बासपि भौन करदे फरी पांचो फरी थाप फूर थाई जे धून बुलावि रया त्यार संतोय स्रीहरी नी स्तुति करि सव संतो बनने आगड़ना भागमा उभारह्या बेडा मरीने व्यद स्तुती बोलवा लागया। स्रीमत रामायन ङे विशे भगवान सरी रामचंत्रजी जयी जरी अंतर ध्यान ठाई थायी छे तेरे वेदो जे स्तुती करेचे ने लेद स्तुती केवा했는데 ये वेद स्तुती नो विभाग येई संतो बोलवा लागया रंग भिना श्रीहरी मूँ खाड़ो रुमाल राखी ने मरक मरक हसी रहा आता बराब बर ते समय दर्बार एबल खाचन्य अनंत पार आश्चर्य देखायू अक्षर धाम हरी कोहे जाई तिन में बैठे हे जनुआई नीज रहन के मौलह जोई नीज रहन के मौलह जोई अनंत सोभा मय देखे सोई मनि मय स्तंबर चीत चहु कोरा तिन परपंखी करत जिंगोरा कितने के माल न आवत पारा कितने के माल न आवत पारा यहाथी रहे द्वार यपारा यहाथी रहे द्वार यपारा अभ ही राजा ने आनंद छे मारा दरबारह गड़नी इंदर में भगवनने राख्या भगवनना संत ने राख्या मारो दरबारह पावन थेगेंव मारव एक घर भाग्याशाडी चे, बगवन वो मोटू गर थाईज एडला वे गर मारे वानु बन थाईजे, एनो अर्थे ओ नाथी भाग्याशाडी आवे आपने मटी गया, एतो वदारे भाग्याशाडी चे, परंतु जिया मंदीर ना होई, वेवस्था ना होई, तिया संतो र्य होई, और संतो भजन करता होई, हवार मा पूजा करता होई, पुझे पाद गुरुजी जेवा मोटा पूरुष ठाकोर जी नो अभिषेक करता होई, और जे घर में ये थाई, ये घर तो किटलू पावन थाई, अक्सर धाम तुल्या थाई, पन ये घर मा रेता सभ्यों ने अहो, अहो, अहो थाई, अमारा क्योडा मोटा भाग्यक, अमारे गेर ठाकोर जी, अमारे गेर संतो, आजे गुरुजी कितला राजी था, आपडा परिवारों बद्धे अंकूट, अंकूट ठाकोर जी माते, ठाकोर जी माते अंकूट, कई गुरुजी न संतों तो जंबन न पन कोनी माटे अनकूट, ठाकोर जी माटे, पोते तो जंबान वोई तो यह नथी जंबाना, और उप्पास वोई तो जंबान उद नथी, पन राजी थाई, भक्त नो भाव जोईने भगवन ना मोटा साधू राजी थाई, अभई राजाने बहु भाव थियो, बहु भाव थ है अटले सूत है के महराज जारे मंद मंद रुमाल राखी ने हस्ता ता एबल खाचरे जोयू अने आ दर्शन करया पोताना अरदईमा आहो भाव छे अने अलोकी कास्चरिय देखायू क्यों अनुभव थयो तो मानों के पोते श्रीहरी ना अक्सर धाम मा आवीने बेठा छे त्या तेमने पोताने रेवा माटेन अनन्त सोबा संपड मेल जोयू जेवू अईया गड़ दर्बार गड़तो नेना करता तो अनन्त गणों सोबा वड़ो मेल पोतानो जो एबल बापु अक्सर धाम मद दियू चारे तरप मनी जडी स्तंप सोभी रहा छे तेनी उपर ब्य पंख्यो कल्रव करी रहा छे किटला आक माडनो मेल छे ते देखवा थी ख्याल आउतो नही मेल ना द्वारा गड़ अपा राथी उबाता अक्सर धाम नी अंदर ये बल बापु एपोतानो मेल जोयो और मेल ना दर्वाजा पाई अपा राथी उबाता पंख्यो बेठाता तो आपन ने था अक्सर धाम में छे आउ बद्दुच छे जेवो भगवान नो बगत एवो जेवो एनो भाव एवो एन बद्दुच भगवान त्यां आपे छे निया गाड़ी जोती यसे नहीं तो गाड़ी मड़ से खाली निया जे भगवान ने नथी गमतु यवोद नहीं मड़े बाकी बद्दुच मड़ से जेवो चिन्तव शेवो निया ए प्रकार ना मुक्तो छे आ अक्सर धाम नू वर्नन हरीला मृत्मा छे हरीला मृत्मा विस्तार थी हा वर्नन छे के निया बदाई मुक्तो बद्दाई आम महरातनी मुर्ति हामु जोईनेच बेठार एवा ने निया मुक्तो ना मेले इचेन बदु हिंडोडाई चे बदु हीचकवानु इचे कान कहीं थी जाए आपड़े आवे बदाई जसुद मुर्ति हामे बेहार एवा ची आपड़े चोईश कल्ला काम मुर्ति हाम हो जोईने आपने टेव पड़ीच जोईए घडिकवार जाईए सभामा पचितो काई थोड़ू जुल्वाई जोए ने बदु राखे निया बद टैयार राखे जेवा सरस्करन्ड workflows आपनी दela महाराज निया सीधु आपpaन इमाराज माट्ट अनकूट तैयार राखे हो महाराज आपने अनकूट आपना कहाराज माराज के मारो बघभध तो आवे पेला बददी तैयारी तमाहे विचारों आपड़े देह छोडिए त्या रहाजकारन एक मेर आवानों इतकेटली कारजी लेवी पड़े, एमनों सोफो मुकी देवो पड़े, एने लेवा हामे मोकलवा पड़े, बराबर एने आवी ते हार पेरा आउसु, एनु आवा सब्दों बोल्सु, केटलू आयोजन करूँ पड़े, तो एक आखा देशनों प मेर आवे तो आपड़ू मगजे मा जतूरे तू है, तो आवड़ा मुटा आवे तो भगवान आपने केवडा मुटा जानता आशे का आपड़ी तैयार यो आथी लखी राखेश, के आनी जीवन पूरू थाई त्यार आने आटलू मारे प्रोवाइड करवानुशे, पन जो आपने एव राखे शो के तमारे मुर्ति विना नाथरे बी-जु ने आप सो मा, तो भगवान के बान के मुर्ति आपिस, पन मेल जोतो हो छे, तो मेल पन महाराज के मारी पहेशचे, हिं Dale Нет जोता आशे तो एई थे, हारा भोजन खावाना जोता आशे तो एई थे, पहला पि अभा संत हमने रसूरके दुत्पाक मालपुडा और अवे सादूं रसोई इंडियान उन्दीर एक भगते रसूई जैके रसूई ज्छी पानी पूरी नइ रसूई जैके पाव भाजी न ard संत हमने ली रसुई जैक जैको आठ फब्गवनीनी कह dying वे रसोई देवा से, अपनो तरी सन्त आजे नवा नवा थाई, अधर भाजी खाएवा होई, तो रसोई आविध्द देवाई इन मालपुडन दुत्पकाग जमियावाई किया अवाँ थया होई, अचर दामनी यंदर बॉट भापुया जोयू, इस और मेल नयागड बद्या जेटला गठपूर वास्योतां बदह इन तहां विमानों रथोडों आ ना रहा हो तो ने तिहां बदध सोना ना रहा हो ने बदध सोना ना ड़ा किंप है नो बदध सोनाना बोलो न IRA Branch पन थोड़ो दास थेवा त्यां दास थोड़ा सेवा को हजार होता ते बदु जोईने तेमने महा आश्चरियत थतू अतू कैम एभल बापुन आउँ देखायू कान के एभल बापुनी समझनमा हजू त्या सुद्धिनी जनी पासे हम जन छे इतले ने उँ देखायू अक्सर धम्मा कुई न आप डियमकई अक्सर धम्मा घग्वन नि मुर्तिहामोज्जोईन बेठा रेखू तो काई अक्सर धम्मनी अंत जवानी इच्छान थायां पनि येमके हावने कोई dengan के उखे एक्सर धम्मनी अंतर जवानु नक्की करो ते खेडूद न आप्ड़ एम एभल बापुछे एनी समझन अजू परिफख्वताने नथी पामीली, एनी चौकत दिव्यता थाी गीचे, एनी आनंद छे, पНе परिफख्वताने नथी पामी, बाता सोनाना बनेला थे बदा सोनाना बनेला हता, पोतानी सेवा करनारा सेवा कुँद कोई पार ना, तो रत्न जडी धंडोडा उपर भैसि ने जूलता है, तेम पोते पोताने जोया, जोयू? संकर्भई ने, रत्न जडी धंडोड सुलता, पोते पोतान जोय एबल बाप ए, अक्सर दामा, पोते पोताना सरीन ने पन गनु आश्चरियकार इन पुष्कड तेजो मही देखियो, पोताना पुत्र दादा खाचन नो मेल पन जुदो देखियो, जयो दीकरानो मेले देखाई गयो अक्सर दाम्मा, आ बधायनू कारण से अजू समागम चालू छे, प्रोसेस चालू छे, इतले आओ देखाई गयो देखाई आत्यान तेदने लिए जयो जगमघ जगमघ जड़ी हड़ी रहे होतो, पोताना बंगे पउत्रना मेल पन ते बात देखाई तीजी पेड़ी ना मेले जोई लिदा य पल बापु है, बोलो आपड आओ जोओ जोए के नहीं, तीजी निया एड्रेस राखवानु का मार दिक्रानो ना मार दिक्राना दिक्रानो प्रोब्लेम थी जाई निया यादरेतो आतो महाराज अलोकी कास्चरिय खाली एभल बापुने बत्ता आवे छे भगवाननू के हुँछे जे जेवा लेवलनो होईने यह उएने दे भगवानना भगवलनो बेठ होचे यह उने दे साधूपाय आवी और कोई कजुने मनुष्यय जन्मनी दुरलप्ताणी निन्न थिखबर एवो व्यक्ति आवे होईते यह ने मनुष्यय जन्मनी दुरलप्ताज हम जावई और कोई वरसोथी सत्संकरीने द्रड़ थे उचे न जोब, उली जोब हेली, खोंयुग इन और उय जोब हैली, तटो रहरे बड़ी सोग अ मा क्या सित तैने मादमोच्ग, होई क्या सोगे अरन की है आँ तोगाला बोल सोग्स टो OUT लेधे, दसला भड़ी, काई मड़िव यह जोब हाऊ थी अगरी आनके के जी वाड़ानु एकलो पिर्षोत पीएच विवारा के आमार तो खाली ब्याठाज रेवानु थियो अने पिला पीएच विवारनु पूर्षोत के जी वाड़ा के आमने हुकरोब बोला वेता काई खबर पड़ी ने आम थाई यहमा एभल बापु छे एभल बापु नू लेवल हजु एटलुच छे के एमने महराद ने पोतानु एस्वरिया ने पोतानु अलोकिक पनु बतावा माटे आउज बतावु पड़े दादा खाचन अधिकरावना मेल पन ने आता यहम बतावु ते देखता होवा छता तेनी सोभा कल्पयामा आउती न थी एक एक थी अधिक अनंसुब संपन मेलोने बुद्धिमान दर्बारे देख्या त्यां थी नजीक मात दर्बार जीवा खाचन ना मेल पन देख्या दटपूर सेर पं ते समय तेमने तयां देखायो ते अत्यां तेजो मेई अनुपम्ने विलक्षन जनातु अति तयनी सोभानों क्या अनुद्ध देख्याटो नो तो जख़ां देख्या त्यां एक एकली सुंदर तानुद्धथां आनु भवाती हती। भगवान जारे पृत् पोताना मुक्तोय सहित पततो ही परण्तू देखवावणाने कोईकनेथ देखया माझेlly। पुताना मुक्तोय लेल पत्थार अलोकिक पुरुषोय लेए पततारो लोयनी अंदर। स्री जी मारदनसा मोटा बय राम प्रतफ्प जीना नाना ज इच्छा राम जी आपने भाएं बहस्द ओला संकल्व थो का राम प्रताब भाई कौन होशे किवा बढ़िया आशे, ते रात्रे हूता था, ते राम प्रताब भाई ये बिम भाई ने नुसी रूपे दर संधी था, नुसी आउतार रूपे, बेधि वो सुधिया वो थीओ, ले बिम भाई सृरी जी महाराद ने वाद करी, के स्रीजी महाराज ने कि तू राम प्रतभ बय कौन से तो मने तमें जनाओ एले महाराज रात्रे हमने समाधी करावी मध्यरातरीन विशे समाधी करावी च्रीजी महाराज आगड आले और भीम्भय पाचड चाले रात्रे समाधी थे, महाराज आगल आलता आलता पाताड मा गया, ते पाताड नी अंदर एक नानो हापनो खनो आम बेठेलो, और नियाग्या पोठेला था, महाराज पोता नी नेतर नी सोटी अती ने अडाडी है, ते शिदा जाग्या, जागी ने विराठ स्वरूप धारन कर हजार फणाधारी, सेस्त नारे, और नियुपर एक स्वेत मूर्ती हती, स्वेत मूर्ती, एक दम नानी, महाराज के आजोयू, राम प्रताब जीशे, आछे ने ये राम प्रताब जीशे, और पच्छी, येमने महाराज ने सियासान उपर पद्राव्या, और त्यांगल, भी भीम भाई स्री जी ने पूछू, त्यार स्री जी महाराज बोले, आसेस्त नारे, नेमना माथे ये स्वेत मूर्ती जनाई राम प्रताब जीशे, पची त्यांथी बद्री का अश्रम भाग्या, महाराज, भीम भाई पाचड पाचड आले, बोर्धी नीचे ब्रह्मानन भीम भाई के महाराज आ ब्रह्मानन स्वाम ये बोड़ी तड़े हूं करेशे, महाराज के अईना मुक्तो ने अमारा स्वरुपनु ध्यान, अमारा स्वरुपनु ज्ञान करावी ने, अमारी मुर्ती नु ध्यान करावी ने अक्सर दामा लईजवा माटे ब्रह्मानन स्व श्वेद्धिप माँ त्या अनन्धि मुक्तिं विटाय गोपालां स्वामी बेठेला and sweat muktoерж आजुआ आजू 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 बेठेला नित्यानन स्वामी गोलोक नी अंदर आवे छे औने अमारा स्वरूपनो निष्चय कर आवे छे विचारो तो खरा अलग-अलग धामो नी अंदर अक्सर धामना मुक्तोन जैन भगवान मुक्तोन तौ आपने तो केली भग्य शाडगी यह आपनने तौ आ लोकनी अंदर अयाज आपने तो महराथ नो निश्चे सरोव परिपना निश्चे पाको थे इयो महराथ त्यां थी लईन गोलोक थी आगल अक्सर धाम ने अंदर गया ते अक्सर धाम ने अंदर गोलोक ने अंदर बीम भाई ने निया थान बीम भाई तो पाचल पाचल आलता था आपड़ी सबने अंदर हरियरा गुरु कुल्थी परम पुज्य सद्गुरु स्वामी सास्त्री स्वामी भक्ती प्रकास्वामी पदार्याच खुब ताड़ियो थी आपड़े स्वामी नूँ स्वागत करीशु आवड़ा बहु मोटा भाग्या से साथे पुज्य स्रीजी स्वामी पुज्य विव्यक स्वामी अने साथे संस्थाना ट्रष्टी सेवा भक्तराज पदार्याच बदाई भक्तोर संतोनों आपड़े ताड़ियो थी स्वागत करीए आ लोया धाम भाग्य शाड़ी एकला माटे छे क्या लोया धाम नी अंदर अभार नवार आवा मुटा सद्गुरु संतो ना आपने दर्शन थाई छे भगवान ना संतना दर्शन करवा माटे पेला स्वामी ये वातों मा कितो मुमुक्षु पेला तो साधो ने खोडता अब आज तो संत खोडता आवे छेक मुमुक्षु कौन छे येम लोया धाम ना पिवडा गन्षयाम महराद नी आपणी उपर ये जमी द्रश्टी छे आपने आवा कडियुग नी अंदर भगवान स्रीहरी नी सरोपरी निष्ठा थाई छे भगवान स्रीहरी नी सरोपरी निष्ठा करावी राखे न महराज मा जोडी राखे वा मोक्ष्ना दाता पुझेपात गुरुजी नी प्राप्ती थेई छे अना आवा मोटा मोटा संतो ना आपने दर्शन थाई छे अना थे मोटु भग्य आपणा जिवन नो कोई न होई श तो कि अध्रश्य थै भी निया गोतवा ला गया के ना नामराज डीया क्या मुकति एकुगहा आप अगठ्या थी घवन्ठानमा जता रिया आप ब्रोर्श्य ये पगठ्या उपर थी अकसरदक मा जा आई अक्सरदकि निक्सा सान था जिए, अपना माराज देखाई नी अन तमें समाधी माथी पाछा जावरले निया मडशे, अने जारे भीमभाई पाछा आवया, त्यारे येमने महराद नो योग थेो, अने त्यारे येने अलोकिक पनु अने राम प्रताप जीनो महिमा समझाया। अयां गड़ एभल बापु, येमने जारे समाधी थाई छे, त्यारे आविरितनी अलग-अलग अनन्त आश्चरिय अलोकिकता अक्षर धामनी अनु भवाई छे। आश्रूप हता, त्यानी सोभा अपार हती। आलोकिक अंदर मनुष्यनों शरीर छे। आलोकिक अंदर मनुष्य भावु छे। परंतु, श्रीजी महराज सत्संग नी सभाने की विरिते जोता है। तो महराजे भक्त चिन्तामनी मा पोते गायू, पोते किधू छे। निश्कुडन स्वम्य नोधिव छे। आ सभामा ही आपन सर्वेना तेजोमय तन छे। छटा छुटे छे तेजनी जानु प्रगट्या कोटी इंदु छे। आ सभामा आपन सर्वेना तेजोमय तन छे। महराज केछे अंतियन अभीजावच्नवदमा आ सभानें बद्रिक आश्रम, गोलोग, वैकूंट अने स्वेद्धिप करता पना सस्संगिनी सभाने अधीक जानु छे। प्रकासे युक्त देखु छे। आ बदाई हरी भक्तो ना, आ जे बदाई हरी भक्तो छे, एना सरीर ने विशे तेज, तेज, तेज देखाई छे। जेवीर ते वादड छे, ए आकासमा होई तो सुरिया नो प्रकास ढंकायलो लागे। सुरिया नाराइन दर्सन न थाई एनो अर थेवो नथी, आकासमा सुरिया नथी, एमा मनुष्यनु सरीर छे, ए वादड नी जिग्ये छे, परंतु अंदर बेठेलो जे आतमा छे, एमा तो कोई अक्सर धाम ना अनादी मुक्तो छे। कोई अलग-अलग धामो माथी पोतानी कसर टाडवा माटे संकल्प करीने आव्या छेक मारे महराद्ना स्वरूपनी उपाष्ना द्रड करीन आ जन्मे अक्सर धाम मा पुचू छे एवाई छे। अलग-अलग साध धामो ना मुक्तो गोपाडान समेनी वातो प्रमानिया सस्संग मा आवे छे। कोई आलोक ना मुक्त पन छे। अने कोई मुमुक्सुओ पन जन्मो जनम्थी मत्ता हो येवा छे। अने कोई नवा आदर वाड़ा पन आ सस्संग मा छे। यो अलोकी का सस्तंग छे, माट यहां कर दरेक भगवान ना स्वरूपनी अंदर जोडाएला होया वा एभल बापुने दर्शन थ्या धर्म भक्ति देखे हरी पासी ते जो माय जो रहे प्रकासी निज परिवार कहावत जेता स्री हरी सेव में रहे तेता तिन के मौल सब ही देखे सोभा बन रही सो लेखे ग्रही त्यागे हरी जान जेते बायु दिव्य स्वरूप ही ते ते बायु देव्य स्वरूप ही ते ते साव न अलगलग मेहल देख्या कलपना मा पन न अवे तेवी तेमनी शोभा हती ग्रहस्तने त्यागीजे बाय भाय हरी भक्तो तए बधा दिव्य स्वरूप है हता बायो तो लक्ष्मी न जेवा स्वरूप वाड़ा हता जियां सवनी कामवासना तो नस्ट थाई चुकी हती भगवाननी सेवा अविना विजो घाट संकल पन कोई ने थतो नई स्रियरीने राजी करवा माटेनीच बदी चेश्टावने क्रियाव करता हता आ वर्ननने सामढ़ी आपने आपनी द्रष्टी न केडववानी छे कोई बिजा कोई पन क्षेत्र नी अंदर पगलू भरे हजुएनी पासे डिगरी आवी नथी हजुए सक्षम थयो नथी चटाई पन आपनी द्रष्टी ये जे एक खेत्रमा गयो छे एक खेत्रनी उचाई उपर पहंचे छेन आपणे ने ये द्रष्टी थी जोईए छे एम आजे देखा तो मनुष्य भाहु वाड़ो व्यक्ती आजे जेमा आपने मनुष्य भाहु लागे छे आजे आपने जे मनुष्य जेवा लागे छे या आउती काले भगवान स्रीहरी ना धामना मुक्त छे कदाच आपने आ मनुष्य ना सरीर मा मुक्त तरीके न स्विकारी सक्के न ओड़खी सक्के करनके मनुष्य नुँश्य नुँश्य वाद़ जेव उचे यहना प्रकास न ढाकी दे न ओड़खाई परन्तु एम मनी एका भविश्य नी अंदर अक्सर धामना मुक्त ज छे तो जे मारे भविश्य मां जेने मुक्त मानवाना चे भविश्य मां जेने मारे दीव्य सरूपे जोवाना चे यहनी सरूआ तुम आज्थि जो करी दाओ उँँजो आज्थि करी देश तो एक कदाच यहने बेजन में दीव्यता प्राप्त थावानी यह से ग मुक्त पनु प्र पन्दीव्य बनीज जसे, माटे आमाथी केडववानू छे ये, जेवा भक्तों छे ने बदू अलोकिक अलोकिक ने अलोकिक लागे छे, बद्धु अलोकिक लागे छे, भगवान अलोकिक लागे, संत अलोकिक लागे, भगवान न भक्त अलोकिक लागे, येवो महीमा केडव छे महहराधने सौथी वालू वर्ग्मान, मध्यानु तेतरिष्म वच्णाब्रोध निश्कामी वर्ग्मान, जेटलू द्रड़ छे जेटलू द्रड़ छे भगवान इतला आपनने वाला कर्षे, महराज के यहना हातनी सेवा गमे छे, यहना हातनू पानी पिऊ गमे छे, जेवी सेवामने गमे छेवी बिजानी गमती नथी। माटे भगवान ना भगतों नित्य जोव सांभड़ू स्परश करो आब दाइनो विवेक इतलो बदो राखो एमा आजना साधनों छे एनी अंदर तो इतलो बदो विवेक राखो कि लक्स सदाई लक्सनी सुद्धी लक्स रेय। ऊंग करों टों लक्सी जोएए न एकतांचै भगवान ने राजी करवाज खे, मोग्त मर्यापची स्नती सविक बिजो कोई घाटत निए। कहीं करी ए भगवानने राजी करी है। कर्या नमा अिमारी ऊपर महाराज राजी मारी उपर महराजे जेने राजी करया छे वा मोटा पूरूसो राजी ताई अने विस्तुद्ध भाव थी ए राजी करवाने अंदर आपणी कोई मान मोटा आलोक मा किर्थी आलोक मा पांच जिग्या आपने को ओडखे माने पूझे एना माटे नहीं पन केवर निश्काम करता होई तेरे नी आखमा थी प्रेम नासू पड़ता होई ए राजी पोचे डईकाल गुरुजी जे केता था कथा मा कि मोटा पूरूसों ने जहरे आपने याद करी ने आपनी मुमुक्सुता ने याद करी ने आपनी भगवान तरप नी जे भगवान ने पांबा माटनी जे आपनी खेव ना याद करी ने आपने भगवान मेडवा माटनी जे जंक ना याद करी ने जहरे मोटा पुरुष्णी आखमा जड़ जड़ी आवी जए यानु रदई द्रवी जए जे गुनादी तानन समय वातों मा किदू देश देशांतर बहुत फिरा मनुष्य का ब पढ़िया दुकार जेना जोइन मोटानी छाती ठरी जाय इवा आपड़ा जीवन थाय एवा आपड़े थीए बया रिखा मरी न धास है मुट्द को अने जपसे निया द्रष्टी वाक उपसे डाम डॉफवाँ जेट्ला कल इए जेटीट्ल account पीए अब नेना शरदामना मुक्त थावू छे झे यह भलब आपूने अनुभवाय छे एज आपणे अनुभवव अनुछे आपणे पन रात रे सुप्नामा सुता होय ने क्यम् महराज नावे क्यम् ना आवे आपणे आटला वर्सोति सत्संग करता होई ये तो क्यम् Democrats महराज जो वचनामुर्त मा एम केता हुए प्रथम ना त्रिस्मा मा के आ सस्संग ने ओ प्रताप छे का सस्संग नी अंदर जे वातो थाई छे याने कोई धार्या विचार्या करे तो यहना गाट संकल्पनी निवरुत्ती थाई जै थोड़ाक समय दस पंदर वरस्नों प्रताप विचारा करे तो गाट संकल्पनी निवरुत्ती थाई जै आवा तो स्री जी महाराज ना पोताना आसिर्वाच छे तो जे काई कसर रहे छे ए प्रथमना विश्मा प्रमाने महाराज के हरी भगत ने तो जेकली कसर रहे छे यह आड़स अने प्रमादे करींडे अलोकिक पनु आपने नथी देखातु तो स्री जी महाराज मनुष्याकार अता त्यारेत देखाई शु गोपाडन स्वाइन मुक्तान स्वाइन प्रुथविपर अता त्यारेत देखाई ना महारात प्रगट छे मोटा पुरुसो प्रगट छे सास्तर रूपे प्रगट छे मोटा संतो रूपे प्रगट छे एवा मोटा अरी भक्त रूपे प्रगट छे एज अलोकिक सस्संग आजे छे सुरियान चंदरतप शेत्यां सुधी हशे अनेवा भक्तो नापडा गना बदा परिवारना भक्तो नेवा अनुभव थायी छे पन नित्य दीव्य द्रष्टीने केडवी जिवबा, लाडुबा, पांचुबाई, नानबाई, राजबाई, अमुलाबा, अम्राबा, मेनबाई, अमुरुतबाई, अमरबाई, अधीबा, जमकुबाई, बन्ने रामबाई, फुलीबा, रतीबा, गंगाबा, लाडकीबाई, ये बदी भक्त बेनो अत्यंत निश्काम भावनावाडा हता, सव ना मेल अलग अलग हता ते सव आनन्ती स्रियरी नी सेवा करता हता, ते उपर जनावेली हरेक बेननी सेवामा बिजी अनन्त दाश्यो रोकायली हती, वडी बिजी ग्रहस्त बेनों जे हती, ते ओ जीवबा वगेरेनी सेवा करती हती, दरबारों नी पत अलग-अलग जातीना पंखयों बोलता हता ते मानो सरीहरीना गुणोनुच किर्तन करता हता मेलोंने फर्ती एक-एक हार केडोनी ने फूल जाडोनी पन करेली हती गना प्रकारना जडासयो हता तेना पगत्यमा मनी जडएला हता तेनी बनावट जोईने तेना वखान मुखे थाई शके तेम न थी दरबार एभल खाचरे ते समय उनमत गंगाने अपूर व रूपे क्यारे कल्पनापन करी न होई तेवी देखी तेना गाट विवीत प्रकारना मनी थी मडेला बांदया होई तेवा जोया हंसनी अनेक जात्यों ते आनंद मानी रहती ते आपार कमडों आनंत मुत्यों भर्याता उनमत गंगा के दोव कोरा सोवर न के गिरिवर रहे जोरा कल्प व्रुक्ष के बना रहे सोबा कल्प व्रुक्ष के बना रहे सोबा देखत चीत ही रहवत लोबा देखत चीत ही रहवत लोबा गंगा ने बनने किनारे सारा सोनाना परवज जोया उनमत गंगा जे गटपुर्णी अंदर वहे छे एज नदीने दिव्य रुपे कल्पना पन नो करी शकाई एवी रितना त्यां गाट मढेला मनियो ती मढेला गाट जोया हां उसनी अनेक जातियो जोय गंगा ना बनने किनारा सारा सोनाना परवज जोया त्यां कल्प रुक्ष नी अध भूद सोबा हाती तेने जोय ने चीत लोबाई जतु हतु जेटली जातना देवरुक्ष केहाता होय ते बदा त्यां सोभाव दारी रहाता ते वरुक्ष उपर फ़ड फूल अखुट प्रमानमा रहाता तेमाथी तेजना किरणो छोटी रहाता एजोय जेटलू वर्नन छे एद तेजने मध्य छे स्रीजी माराजे प्रथमना बार्मानी अंदर बव सरस्कितु मुक्तानन छोएना प्रश्णमा अक्सर धाम केवुँछे आखी पुरुथवी काचनी होय जेटला पसु पक्षी वरुक्ष आदीक्षे बद्धाई काचना होय आकासमा जेटला तारा चेटला सुर्य होय अने तमाम सुर्यों नो प्रकास एनी उपर पड़तम होय ने पृथवी जेवी जगमगे एनी उपर रहला रुख्ष पसु पक्षियो आनी अंदर जेवु तेज जढ़ हडे अने प्रुथ्वी केवी देखाई आतो एक कल्पना करवा माटेश अनंत सुर्यो ताराव तो केटला चे एटला सुर्यो नो तेजने काचने प्रुथ्वी अक्सर धाम एवुँ छे एटले भगवाननी मुर्तिनु ध्यान हम्मेसा भगवानना भकते पोताना रदैमा तेजने मध्य करूँ जोए तेजने मध्य महरादने धारी अन करूँ जोए प्राथमिक दसामा एविरते ध्यान करूँ जोए गटपूर्मा महराच्छे लोयामा महराच्छे गरमा प्रूजवे प्राथमिक दसामा, जेम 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 एमा स्थिती थाती जै, स्थिती थाती जै के ता भगवान आपड़ी साथे बोले, एवो आपने अनुभहु थाई, भगवान आपड़ी साथे काईंक रमे एवो अनुभहु थाई, एवी अनुभुती थाई, त्यार पची थ एना थी उपर गोपाड़ान स्वमिके त्राण सरीर्थी पर थाई, सत्तारूप थाई, केवड तेजने मद्य भगवान नी मुर्तिनु ध्यान करूँ, पची एने मद्य भगवान ने जमाडवा, भगवान ने रमाडवा, इस्थिती सुधी आपड़े महराज के, के जेविरीते पक्सी, औने पसु ए चारो चरीन पोताना माड़ामा आवे छें, तमे कथा वारताने किर्थन रूपी, चारो चरीने मुर्ति रूपी माड़े आवो छो, के हराया धोर नी जम ज्यान तेयां रखडी खावो छो, आपड़ो माडो आपनने खबर हो हो जए, आपड़ो खीलो आपनने खबर हो जए, कथा करी देए, कथा हांबडी लेए, एला आपड़ो काम पूरू थियू, आउँ आपनने क्यारे लागू ना जुए, आतो चारो छे, गास खईए छा तो, कथा वारता रूपी तो गास गनाविए, पन ओरिदनल माडो ये मूर्ती छे, हाँ, आपड़ी ये विस्थिती थही गई होए, क्या चारो करता करता मूर्ती मा रहिने चारो थातो होए, मूर्ती मा रहिने जापने हां बढ़ता होए, मूर्ती मा रहिने बोलता होए, मूर्ती मा रहिने जमता होए, मूर्ती मा रहिने तमाम क्रिया करता होए एवा थाई जीए, एवा जेदी थाईए, त्यारे आपडू अंतिम बिंदू पोहचिए। त्यारे आपड़े बराबर जीए जिग्ये पोहचवा माटे आपड़े दाखड़ो करिये निया पोहचिए। त्यां सुधिया आपड़े मेनत करवानी छे आपड़ा लक्स आपड़ु डेस्टिनेसं एनी तरफ आपड़ी द्रश्टी जोईए गंगाने किनारे कल्प रुक्षन अनन्त वृंद्ना वृंध हता गंगानु उजुडु नीर तेथी व्याप्तने सुक्कारी स्वाधु तो तियां ावीने स्रीयरी नि साथै गंगा मा नाता हता। तेनी अनन्सोबानु वर्नन थाई सकतू नत अकसर धाममा ए प्रकार्णी रचना छे कोई मुक्त नेयाम थाए मारे सरौर थाऊँ छे तो ये सरौर रुपे थाई जै कोई मुक्त नेयाम थाए माराद ने मारे चाकडि थाहँ छे तने चाकड़ी रूपे थाई जै और जगडव न आन आपना आंद क्या रहे आवे मारी आरे से, यहम लागे तो आनन्द आवे ने, कोई मोटा सादू है गुरुजी जेवा, आपड़ी आरे डाइरेक वाद करें आपने थाई ने, मारी आरे वाद करें, आटली सब आपने पूछे के बापा आप बोलो, तो आपने आनन्द आए, मने पूछी वाट लामा, यहम माराजा, मारी पाहेच्छे, आऊ लागे, यह प्रेक्टिस आई थी करवानी छापड़े, माराज आई रिया, आई रिया, जे निस्कुड़न समय की दुने, मारो गर्भ वासत्राश टाड़्यो जीवन जानूछो, ते तो आडो आंक जवाड्यो जीवन जानूछो, आज जीवन जानूछो, राखो छो खबर सारी जीवन जानूछो, छो आउतार नाय आउतारी जीवन जानूछो, सची दानन्द दिव्य मुर्ती जीवन जानूछो, एवा मोटा छो महराज जीवन जानूछो, ते मल्या छो मने आज जीवन जानुछो, आई रिया, महराज, क्या दूर छे ऐ बेठा ए बोले आच आले आज मैं हामढटी आणी दूर छेजने बगवान मोट आपनी पासे होई त्यारेच शास्त्रों मा लखेला शब्दोनो अनुभौती माटे छीए कि वड़ वांचवा अने सांभडवा माटे नुदी एक एक सब्द सास्त्र मां लखेलो चे लोयाना तेरमा महाराज के सास्त्र मां जयंग लख्यू छे एम मज थाईज जे लख्यू छे ये साचूज छे, साचूज छे, सास्त्रमा जे प्रकारन लख्यू छे साचूज छे, पने अलोकिकतान अनुभू, आपड़ी जेटले मा विश्वास, आपड़ी जेटली निष्ठा, आपड़ी जेटली खेवन, आपड़ी जेटलू ये मार्गे चालवा साथे आउता, बदाज भक्तो किसोर उमर ना सोबा संपन नता, निया कोई उमर वाडा नाई, दोडा थाता नती, काडू पिछू गसूद ना पड़े ना, सोड वर्स ने किसोर अवस्ता, डायबिटीस ना थाई, कोलेस्टोल ना थाई, no problem, कसूद नाई, सुख सुख न रूप, भभवान जीघी उमर, भभवान नीजयो आनंद, बद्धूज महराज जयो, यहो बहु सरश्य अक्सर धां मा जाओ, महराज कई ने क्यार आदेह मुखिने सुखने, पामिये, यहनी पाच्षड मेनत करवी, यहनी पाच्षड मेनत करियो, आ संकल्प करवा, ज़हर यानी कोई पन वस्तुनु स्मरन थतू नहीं। अहिनु याद रे धाम मा बेहे खरो। न्या कोई वस्तुनु स्मरन ना था येद न्या बेहे। अक्सर धामने अंदर रही कौन सके। जही कौन सके। जिन्ने अहिनु स्मरन आवे। अहिनु स्मरनों ये अक्सर धामने अंदर जाई तो एने पाच्छोर लाव पड़े, ठेक महाराद दर्बाज लेगे तो न्याथी पाच्छा लाव पड़ेवा तो किटलाई छे कहे माराद एने लेवा आवया अनो एने जो काईक संकल्भ ठेओ तो है छोड़ी दिधा छे, वरहाँ खेर ने महाराद लेवा आवया अने एटलू sensitive ए विमान छे के सेज गंद रही गिए सेज तरत अने महारात्य बहु हुगा वड़ा तरत अज गंद आवा लागे कियम नाखो के एठो आने राखो दीक्री नो ठावव पडियो मानु भावन स्वामी आ भे अ दीक्री तो थ्यों पन याध रिए जनम नि अंदर आ दीक्री नो बाप वतो आ ऱवे दीक्री न खाववानु कियम नो धावे ले zmthe dhavet नहीem હྱ્દરીધ૸ે, स्वે નૂ હྱલામાપે, આશિનીવે નીં હે કྱજે. ની નીતર૮થ ની ફયે ની ને, महराज का स्वामी क्या तो बेटी का बाप आने धावे बोलो अना देया छोड़ी दिदो पची ग्णान्रियू पने एटली घंध होई तो ही महराज जो मुकी देता होई तो गंधना पोटला भरेला है तो हूँ थाशे रोज विचार कर वोक आपड़ी अंदर केटली घंध से केटली घंध मे खाठी से प्रथमनु आड़त रिश्मु नामानो वजना मरुत केटली काठी केटली काठी केटली बाद जétais मेनत हो है तो प्रथमना सित्त्यरम प्रमणे मरा सब्भासे आपली नूठाओ उषै पन आपड़ी मेनत अध नहीं होई घंध बाजोनी आपड़ी द्रश्टिद नहीं होई तो महाराज केशे गंतों काडवी पड़से जोखा करवा पड़से माटे मेहनत सास्त्र माजे अलोकिक पनु लख्यू छे ये तरफ नी करवी आँख बंद करीन महाराज में धारवा बले विकडेज मां जोबो करीन थाकी ग्या होने पन विकेंड नी सासरी जी अे झा नैगो तारक बापा क्या है गया खुवी गया का अग्धू मंदिर ब्हाला प्ष्छे खोन लख यह जोखते कर हदे चाहिए अज कुंट दियान करता था कि बापाधे थयरां करनाथ्तों में करोसे तु श्यक्राई करनाखुए तो को अंड़ दियान करता था कि अन्युक्षे नंसंडले थीए नंगे पन आपने आश्चरे थे का आटलो नानो दिकरो येने द्यान सब्दनी खबर छे सत्संग नी अंदर हज्जारो छे द्यान सब्दनी खबर केटलाने होसे उम्मर जतीरे आखी तो ये द्यान सुचे खबर नथी द्यान सब्दत नहां बड़े होई अपने मोटा पुरुष्णा सानिद्ध्यमा रेवानु सु फड़ छे ये स्वामी एकी दुने के वाचलु जेम गाईना आउमा वडगेनेने दुधनु सुखावे येम मोटा साध्धुने वडगेने महरादनु सुखावे ये के साबीत नहीं आपनी नजर नहीं हामें थाई आलोकिक पनु नहीं तो सुख पांच वरस उमर असे स्री जी निए पांच वरस असे पांच वरस नो छोकरों येम के उन ध्यान करतो तो एक किटली आश्चर ये वाड़ी बात के वे येने अमेरिका मा मुंडन करई इन चोटली राखता सरम नथी आउती मुंडों करई इन चोटली राखवे निए के स्कूले आउज जोउज मारे तो बोलान्चिन्ता ऊपडिका आओ जासे तो येन चोटला ये राणद करशे अवेकिशन से कि मानलम हम जैन बाकी मूंडन करा विद्धमार। मॉंडन कराल उज राखवे अलोखिकता सस्संग निए अजो आटला चोकरा कथा ने बेह अलोखिकता सस्संग निए क्या निए ठेला चे मुक्तो, दर्बार एबल खाचर अक्सर धाम्मा थी गोलोक मा आवे, आगड़ गिया, पाछड आवे, त्या पन तेवी सोबा जोई, पचि त्या थी तेव वैकुंड धाम्मा आवे, तो ते स्थान मा पन तेना जेवी सोबा जोई, त्यारे दर्बारे श्रीयरी ने पुछिवा, त्रन धाम्मा में कोई न्यूनता के अधिकता देखीने येनू रहस्य सुछे, वैकुंड गोलोक ने अक्सर धाम, त्रनेव, एबल बापु ये जोया, पन एबल बापु के मने काई का अधिक न्यून लागियू नहीं, महराज आमा फेर सुछे, बोलो छे के नहीं, कया वचनावत प्रमाने छे? पंचाडानू पेलू, महराज के मनुष्यना सुक करता राजानू सुख दीक छे, राजाना सुक करता इंद्रनू सुख दीक छे, इंद्रकरता ब्रहस्पतिनू छे, ब्रहस्पति करता वैकुंठ नू सुख दीक छे, ब्रह्माना सत्य बगवान ना अकसर धाम नो शुकट्व अति अधीक छे जारे जारे अकसर धाम नी वात आवेते आर महाराजे कि दूख आ धाम सर्वती अधीक छे पनहीं यह भलवापु ने सू लागे छे, बद्धू, बद्धू सरकू, कारन के तेज तेज जोयू छे, बीजू तो कहीं जाजू उन्डूग नियान नथी, यहले नियाई तेज जोयू, गोलोकमाई तेज जोयू, वईकुंदमाई तेज जोयू, बदाई धाम हर्खा लाग भक्त पन ट्यार इस्तृत्ती दान्यों ने लिए विद्सक्कुके फमत करें ऋब ल Insya कुख कल систुन्या प्रिती तोडवीच पड़े, जे तो रामायन होई, स्रीमत भागवत होई, कोईपन सास्त्र होई, आल जे जग्ये थी उखडवे चोटवे चे, अई थी उखडवे पड़े अटी उखडवे पड़े, देहने देना सबनदी माथी अहम उने ममत्वनी बुद्धितो, गोलोक मा मा जूए एने ही तोड़वी पड़े वाइकुंड मा जूए एने ही तोड़वी पड़े केवान वर्थ राम उपास खोई तो एने ही तोड़वी पड़े न क्रश्न उपास खोई तो एने पन तोड़वी पड़े परन्तु भेद सानो पड़े चे आध धाम मा जवा पाचल उ उपाषनानो भेय। उत्तम मुझ्यमानोenga कनिष्ट जे भेयध पड़या। उपाषना जांपकरिव। Shri Jimaradna जां उत्तम निरुकल निष्चे वाड़ा मुत्यों चे। principle fy Elias orerta wase 2700 गमकी स्कुरी के गना कोर्चनता ऑपनिंद्य जांता द्चुन। यह उमंदिर वह तो यह खूलागे जहां कथावरता ना थातिव यह खूलागे धरम नियम पाड़ता यह शाधु जो यह खूलागे अन धरम नियम नो आखो पोटलू वाड़ इन बद्धू ऊपर मुखी दिद वह खूलागे जे अरी बगत चांदरायन करता हो इन धारना पा प्रहाई देतो यह हर खोलागे बेह हर खा कारण के यह नी पास चोखू ग्यान न थी एम्मे कि दुन के यह भल बापू ने हजू समागम चालू छे अक्सर धामना अक्सर धामनों महिमा ने महिमा समझाओनों प्रोसेस चालू छे इटले बदू समान लागियो अने त्यारे त्रने धाम छे त्रने धाम ए भक्तो नी उत्तम मध्यमने कनिष्ट ए त्रन प्रकारना भक्तो नी रूची अनुसारे एकत धामना त्रन रूप थे त्रने ने सनातन समझवा त्रने धाम अक्सर अविनासी छे टुक मा त्रन धाम नास पामता न थिया त्यमा अविनासी पन आमा काई फेरफार न थी पन भक्तों नी रूची मा फेरफार छे जेवु भक्त ये रूची करी ये वु येने मड़िव एटले तो श्रीजी माराज वक्ते पन जे लोको एक क्रश्ण जेवा जान्या येन गोलोक नी प्राप्ती थीछ स्वामी नी वातों मा आवेशे भक्तों ने समाधीकरा वित एक एक धाम जोता क्या बद्धे आपड़ा संतों पार्षदों अरी भक्तों बद्धों हजारी लेन किर्तने गाता है तारी मूर्ती रेचे जो नेनों बद्रीका अस्रम मा इक गवाई माराज ये वचना उतमा कि द और नारायन एज स्वामी नारे कोई नियाम हम जोई क्रष्ण एज स्वामी नारे कोई नियाम हम जोई वासुदेव नारायन एज स्वामी नारे आऊ हम जोई ये तो कोई भाग्यसाडी होई येने आ घाटी स्वामी जे चार घाटी की दी पुर्षो तम ने पुर्षो तम अनुग्रह एने जोडखाई, मद्ध्यना तेर ममा महराज के सत्पुरुष जारे प्रगट थाई छे, त्यारे ना मोक्थी वात ने सांबडे त्यारे हमजियामा आवे, सास्त्र माथी पोतानी मेडे वात हमजाती नथी, आ मोर्ती सवथी न्यारी अचरजकारी छे, आ मोर्ती नैयन्य जे भी अचरजकारी छे, अरी धरीन धर्शे भी अचरजकारी छे, यहाँ मोटा पूरुष प्रक्ट्या, यहने लख्यू यहाँ लखेलू आपने हम जाविव नजू हम जावे छे, त्यारे आपने बरबर मगजमा बेही उसे कारियन ना बीजा प्रमानेक, आ महरा अख्सर दाम तेनी फर्टुचोतर अखसर दाम तेनी फर्टुच ओटरफ सोभी रए उच नहीं वैकोंड छे तेक अनिस्ट छे पारा वार वार मुखकरत उचारा वार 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 मुखकरत उचारा दर बार अरेबल खाचर देहमा पाचावया समाधि माजे जोयूतु तहां थी पाचावया चोतर अब नजर करीने महान विस्म ही पामया, जे न्या जोयू, अहीं तो बदु यावे तेज हंके लाई गियुश, न्या जेवा तेजो में बदाने जोया, अहीं तो बदा मनुश्य जेवा देखाई, न्या किसोर अवस्था वाला जोया, अहीं तो बदा मोटी नानी उमर कोई लंगडा, जेव जेवी जेनी सरीर मा खोडखापन येवा देखावा लागे, स्वबावे युक तो देखावा लागे, आब धु जोयू जोयू विस्म ही पामया, वारंवार मुक्ती बोलवा लागे, श्रीयरी ना महिमानों कोई पार न थी, कोई पार न थी, तेवो अधारानन स्वामी लखेचेन मुक्तानन स्वामी केचे मारी स्मूती अनुसरू आवात कवुछू। दर्बारे स्रीयरीना घना मोटा भारे तेजो मेई धाम देखे आता, त्य अत्यंद सुक्कारी हता। तेमा एक तेजो मेई मेल छे, जेना एक एक स्तम्मा करोडो मनी जड़या छे, ते स्तम्प घनाजू उचा छे, तेना दरवाजा पन सारा मनी मेई छे, दरवाजाना अमुल्य मोती ना तोरनो लटकता बांध्या छे, तेना दरेक दरवाजाने जोईने भुला पड़ी ते मेलना अनंत माड सोबी रहा चे त्यानी अलोकिक कांती चोतरप छाई रही छे अपार तेजोमे प्रकास पुर्ण तेद्धाम मा दीवस ने रात एवो समय नो विभाग न थी अक्सर दामा रात न थी दीवस न थी बगवान जाग एवी लिला करे दीवस बगवान सुईग ते मेलनी वच्चे न भाग मा एक तेजोमे रासी छे अती तेजने लिधेते प्रकासी रहो छे तेना मध्यमा एक सिहासन छे तेनी सोबानू वर्नंत करी सकातू न थी अनन्त मुक्त ज्या आनन्द भरिया रेचे प्रभुजी निपासरे सुख सुख ज्या सुख नादरिया त्यावसिरया वासरे तेज तेज जिया तेज अम्भार तेजोमय तन तेनारे तेजोमय जिया सरवे आकार सुख हिये सुख नारे तेज मद्य सिहासन सोबे तिया बेठा बहु नामिरे निस्कुडानंद कहे मन लोबे पुर्ण पुर्षोतम पामिरे नवरा पड़ो तेज ने मद्य सिहासन ने धारी पीवडा गंश्याम महाराज हरीक्रश्न महाराज जह स्वरूप में आपने प्रिती थाई छे एवा स्वरूप ने तिया ब्यसाडी नित्य जोवान अभ्यास रात दिवस चालू रात दिवस जब करता बजन करता सेवा करता पवित्र देहे अपवित्र देहे तेज ने मद्य ए मुर्ती ने जोवानों ने मुक्तोनी सभाने जोवानों अभ्यास सतत राखो। महाराज क्याम सतत जोईये चे जारे मुक्तोनी सभा महाराज पोते आपनने समझावा माटे के चे के मुक्तोनी सभा जारे न देखाई महारादना तेज मध्यम सियासन मा महारादने धारी राखवाती रदैमा बू टाढ़ू थाए अन्दर टाढ़ू थाशे तो आपड़े टाढ़ू रेशे न आपड़ा संगे कोक टाढ़ू थाशे आपड़े ज उकड़ेला रेशु तो आपड़े उकड़ेला रेशु आपड संघी पन उकले लो रेशे माटे रधैमा ध्यान माराद नि मुर्ती नू माराद मुख्तोंनों सतत करू तेना मध्यमा एक सियासन छे तेनी सोभानू वर्णन तो करीशकातू न थी तेमा चित्र विचित्र तानो कोई पार न थे बद्धू जपार तेजोमेई छे वीवित प्रकारना चित्र विचित्र पार पंख्यो त्यां छे अत्यन सुमदूर शब्दों ने उच्चारे छे ते महान सियासन उपरा स्रीहरी विराजी रहया चे त्यां एकलू महान सीतडने सांथ तेज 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 अच छे तेनो कोई पार न थी स्रीहरी ना मस्तक उपर जडावनों मुगड चे, कानों मा मकराकार कुंडड चे, मुगुट मा कलगी भरावी चे, मोती ना तोरा लटकी रहया चे, समग्र वस्तर जरियानी पेरया चे, छाती उपर मोती ना हार पेरया चे, मुख कव्ण मा अधरोष्ट उपर धारेली बंसी मदूर मदूर स्वर निकडी रहयो चे, आओ एबल बापुने जे अनुभव थियो तो, स्वामी एक इदुक में मारी स्मुत्ती अनुशार उत्तम राजाने के छे मेतमने आ कथा की दी छे, आधारन स्वामी आ कथा लखी छे, इती स्री सहजानन स्वामी सिष्य सिद्धानन मुनिविर्ची स्री हरीचरतनों सागर्ना, चतूर्थ कडश्मा अभई राजाने समाधिमा अक्षर धामादीना दर्शन कराव्या, ए नामे नौमो तरंग्षमाप्त थयो, स्री गनश्या महराजनी जे लिएगुए।